सो, जैसे आप लोग को पता ही है भाई 2023 का मेरा फेवरेट कोई स्मार्टफोन था तो वो था Samsung Galaxy S23 Ultra. And भाई मैंने इसको बहुत सारे अवार्ड्स दिए, बहुत सारी वीडियोस भी बनाई उसके ऊपर एंड मैंने बहुत सारे लोगों को ये फोन सजेस्ट किया। I mean this is the phone of the year, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ भाई, ऐसा फोन बनाया था सैमसंग वाले ने। एंड इसका अपग्रेड आया है भाई Samsung Galaxy S24 Ultra launch होके हो गया है थोड़ा टाइम, क्योंकि हमारे पास कंपनी ने भेजा था, हमको खरीदना पड़ा, इसके लिए थोड़ा डिले होके, लेकिन फाइनली हमारे पास आ चुका है Samsung Galaxy S24 Ultra। ये है एक एआई से भरा हुआ फोन, सारी चीजें जानेंगे इस वीडियो में। So hey what's up guys, my name is Zahir and this is unboxing and my first impression overview of this Samsung Galaxy S24 Ultra. So let's begin. So guys सबसे पहले तो Unboxing देख लेते हैं। लेट्स सी ओपन करते हैं कैसा है। अभी वही टिपिकल बॉक्स का डिजाइन है यहाँ पर। Let's quickly open it. वो भाई ये रहा हमारा phone Samsung Galaxy S24 Ultra। हाँ हाँ हाँ, साल का बेस्ट फोन है ये बाय द वे, मस्त है यार। यहाँ का जो कर्व है आगे का वो इन लोग ने निकाल दिया है। यूजुअली क्या होता है, कर्व स्क्रीन ज्यादा प्रीमियम लगता है, बट यहाँ से इन लोगों ने जो कर्व रखा है ये काइंड ऑफ अभी भी बहुत ज्यादा सिमिलर वाइब देता है किसके जैसा, S23 Ultra के जैसा। बाकी बॉक्स के अंदर एक एक्स्ट्रा पाउच मिलता है आपको, जिसमें एक सिम इजेक्टर पिन, कुछ पेपर वर्क एंड एक USB type C to type C cable देखने को मिल जाती है। That's it. So guys last तीन से चार घंटे से मैं इसको यूज कर रहा हूँ एंड uh, भाई साहब क्या फोन बनाया यार। हम स्टार्ट करते हैं प्राइसिंग से। देखो प्राइसिंग की बात करूं तो यहाँ पर मेरे को बहुत तगड़ा डील मिला है भाई। अप्रोक्सीमेटली ये मेरे को नाइन्टी फोर थाउजेंड में पड़ गया। अब वो कैसे पड़ा मैं उसका हिसाब आपको बता दूं। देखो ये पांच सौ बारह जीबी वेरिएंट है और ये एक लाख चालीस हजार रुपए का है। मैंने दो सौ छप्पन जीबी बुक किया था, लेकिन जिसने जिसने प्री बुकिंग किया था उसको सैमसंग ने फ्री में दस हजार का अपग्रेड दिया है। जो दो सौ छप्पन जीबी था वो एक दस का, एक तीस का था, उसको अपग्रेड करके एक चालीस वाला एक तीस में मिल गया। तो दस हजार रुपया मेरा इधर ही माइनस हो गया। फिर दूसरा, क्योंकि मेरे पास पहले से सैमसंग के ही फोन है तो मेरे को अपग्रेड ऑफर मिला, बारह हजार रुपए का मेरे को अपग्रेड ऑफर मिला। एंड बारह हजार रुपए का अपग्रेड ऑफर मिलने के बाद में तो दस प्लस बारह टोटल बाईस हजार का इधर ही ऑफर हो गया। एंड पांच हजार रुपए का मेरे को बोनस मिला, बोनस पॉइंट्स बेसिकली वो मिले हैं। साथ ही साथ में मेरे को लगभग लगभग अठारह उन्नीस हजार के आसपास का जीएसटी मेरे को सेट ऑफ मिलेगा। तो अप्रोक्सीमेटली टोटल अगर मैं कैलकुलेट करता हूँ ना तो ये फोन मेरे को नाइन्टी फोर थाउजेंड रुपीज में पड़ा है। एंड फॉर दैट प्राइस भाई बहुत ही ज्यादा क्रेजी स्वीट डील है, पांच सौ बारह जीबी। एक चीज और, अगर आप लोग को लेना है तो मेरे ख्याल से बेस्ट डील जो है ना, अब देखो ये कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है, अपने भाई हैं, इसके लिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। एक सैमसंग गैलेक्सी स्टोर है Kandivali में, सैमसंग का स्मार्ट कैफे, Omdev Enterprises करके, आपने एकदम खास भाई है भाई, कोई स्पॉन्सर्ड शाउट आउट नहीं है लिटरली, वो या कोई भी सैमसंग का प्रोडक्ट चाहिए होता है वो बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहते हैं। एंड इसके लिए मैं शाउट आउट दे रहा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उनका एड्रेस भी दे दूंगा और नंबर भी दे दूंगा। अगर आपको सैमसंग का कोई भी प्रोडक्ट लेना है, best of the best deal दिला देंगे, खाली अपना नाम बता देना भाई। Let's start with the build quality and design. देखो इस बार इन लोग ने ना तगड़ा चेंज किया, क्योंकि जो पूरा फ्रेम है इसको इन लोग ने एल्यूमिनियम से अपग्रेड करके टाइटेनियम कर दिया। ऑफकोर्स लास्ट ईयर जो S23 Ultra था उसके अंदर आपको यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो तो ये जो पूरा फ्रेम है इसका ये एल्यूमिनियम का है और ये ग्लॉसी है, यहाँ पर आपको पूरा मैट फिनिश देखने को मिलता है एंड वो मजबूती तो यहाँ पर है। प्लस वेट हल्का सा कम हुआ है आ, लेकिन इतना ज्यादा फील नहीं होता है। 233 ग्राम का वेट है एंड ये थोड़ा सा और पतला भी हुआ है। जो ये फोन है ये 8.6 मिलीमीटर का हुआ है और ये 8.9 था, लेकिन यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो पीछे से भी कर्व था थोड़ा सा एंड आगे से भी कर्व था, तो इसकी वजह से ये ज्यादा पतला फील होता है कंपेयर टू दिस. ये थोड़ा सा ज्यादा मोटा फील होता है लेकिन एक्चुअली में ये पतला हुआ है फोन। प्लस जो साइड का पैनल है वो मैट है, तो इसकी वजह से भाई यहाँ पर फिंगरप्रिंट वगैरह नहीं देखने मिलता। बैक पैनल भी मैट है भाई और बैक में गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन है। कौन सा प्रोटेक्शन है वो नहीं मालूम, लेकिन गोरिल्ला ग्लास है। लेकिन फ्रंट में जो है भाई इन लोगों ने गोरिल्ला ग्लास आर्मर का प्रोटेक्शन दिया है। अब ये जो ग्लास है ये compare to Gorilla Glass Victus 2 उससे भी ज्यादा मजबूत है और उससे ज्यादा स्क्रैच रेजिस्टेंस भी है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं भाई तो वेट वगैरह अच्छे से बैलेंस किया हुआ है। मेरे को फोन बहुत ही जबरदस्त लगा बिल्ड क्वालिटी में। एंड डिजाइन की बात करूं तो एक्जैक्टली सिमिलर डिजाइन है S23 ultra के जैसा आप लोग जैसे यहाँ पर देख रहे हो। अगर आप दिखा दोगे किसी को तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन अगर आप ऊपर से दिखाओगे ना तो हल्का सा यहाँ पर जैसे आप इधर पे देख रहे हो इधर पर थोड़ा ज्यादा कर्व है, इधर पर थोड़ा सा कम कर्व वो आपको दिख जाएगा। एक होल यहाँ पर एक्स्ट्रा है। नीचे के साइड में बात करूं तो ये पूरा फ्लैट हो गया है और जो पेन का ये पोर्शन आप देख रहे हो ये भी पूरा पोर्शन यहाँ पर फ्लैट हो गया भाई। एंड यहाँ पर जो ग्रिल है वो आप देखो यहाँ पर पूरा जालीदार था, यहाँ पर एक सिंगल स्लॉट आ गया भाई, तो ये एक फर्क है। बाकी तो काइंड ऑफ सिमिलर, बटन थोड़े बड़े हो गए, जो मेरे को थोड़ा सा शिकायत थी S23 ultra में, इसके बटन ना थोड़े से और बड़े और बल्कि मतलब अच्छे फील वाले हो गए। बड़े बटन का मस्त और टेक्टाइल फील आता है तो मजा आता है। बाकी बड़ा चेंज इन लोग ने फ्रंट साइड में किया है। फ्रंट में पहले ये कर्व्ड वाला डिस्प्ले आता था, लेकिन यहाँ पर इस बार इन लोग ने एकदम कंप्लीटली फ्लैट कर दिया है डिस्प्ले को। ये चीज कुछ लोग को अच्छी भी लग सकती है और कुछ लोग को नहीं भी अच्छी लग सकती। जैसे पहले इसके एडवांटेजेस बताता हूँ। पहले कर्व डिस्प्ले जो होती है ना उसमें टूटने का ज्यादा चांसेस होता है, फ्लैट डिस्प्ले में ये डर बहुत कम हो गया। दूसरी चीज जो स्क्रीन गार्ड है, टेम्पर्ड ग्लास है, वो बहुत ही आसानी से मिल जाता है। अब ये जो S23 ultra है इसके ऊपर मैंने आज तक के टेम्पर्ड ग्लास लगाया ही नहीं, मेरे को स्क्रीन गार्ड लगा के घूमना पड़ता था जो प्लास्टिक वाला था, लेकिन इसके ऊपर स्क्रैचेस वगैरह बहुत जल्दी आ जाते हैं। तो भाई यहाँ पर टेम्पर्ड ग्लास का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ये जिस हिसाब से इन लोगों ने डिजाइन किया है ये भी बहुत प्रीमियम लगता है भाई। जो साइड का फ्रेम वगैरह है, साइड के बेसल वगैरह इन लोगों ने काफी कम रखे हैं, तो यहाँ पर मेरे को ऐसा प्रीमियमनेस की कमी ज्यादा महसूस नहीं हुई। लेकिन अगर आप मेरे से पूछोगे मैं डेफिनेटली चूज करूंगा एक curve display over a flat display. भाई आपका पर्सनल चॉइस क्या है वो आप लोग मंगवा जाते हो, सिर्फ और सिर्फ लुक्स की बात कर रहा हूँ। लेकिन प्रैक्टिकलिटी की जहां बात आती है वहां पर डेफिनेटली फ्लैट डिस्प्ले ज्यादा बाजी मारता है। यहाँ पर आपको साइड से जो लाइट की ब्लीड है वो नहीं दिखती है। दूसरी चीज गेम खेलने में बहुत आसानी होती है, पूरा स्क्रीन का रियल स्टेट आपको डायरेक्टली यूज करने को मिल जाता है। तो ये सारी चीजें फ्लैट डिस्प्ले में एडवांटेजियस है कंपेयर टू कर्व डिस्प्ले। बाकी जो डिस्प्ले है ये बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले है, 6.8 इंच की 2K 120Hz AMOLED display with amazing brightness, 2600 nits की ब्राइटनेस है जो पीक ब्राइटनेस इसकी जाती है, और जो नॉर्मल हाई ब्राइटनेस मोड है ना उसके अंदर भी 1500 निट्स की ब्राइटनेस आती है। भाई बहुत ही क्रेजी डिस्प्ले है एंड ये one of the best display है भाई स्मार्टफोन की। यहाँ पर सैमसंग ने 4500 और 5000 निट्स का नंबर नहीं फेंका है। प्रैक्टिकली जो अच्छा डिस्प्ले होता है ना उसके हिसाब से इन लोगों ने बहुत तगड़ा दिया एंड इन लोगों ने कोटिंग वगैरह भी बहुत तगड़ी करी है, जिसकी वजह से ना रिफ्लेक्शन बहुत कम आते हैं इसके अंदर। और इस चीज के वजह से भाई ये जो फोन है इसका जो डिस्प्ले है ना बहुत ही अमेजिंग दिखता है। जो ब्राइट ऑफकोर्स भाई सैमसंग का डिस्प्ले, मैं इसको ज्यादा की क्या ही बोल सकता हूँ, क्या ही तारीफ कर सकता हूँ। इसका डिस्प्ले भाई चुम्मेश्वरी है, कोई भी कंटेंट देखो मजा आएगा भाई। मैंने आज तक के जितनी भी मूवीज देखी है, अगर मूवीज देखने का और टीवी सीरीज देखने का मेरे को जब कभी देखने का मन करता ना, मैं हमेशा ही S23 ultra को ही पिक करता था, बट अब वो उसकी जगह भाई Samsung Galaxy S24 Ultra ले लेगा। तो मेरे हिसाब से भाई बहुत ही क्रेजी डिस्प्ले, बहुत अमेजिंग। बाकी जो छोटी मोटी चीजों की बात करूँ तो इन डिस्प्ले फिंगर स्कैनर है और वो एकदम परफेक्ट पोजीशन पे है, काफी फास्ट है। देख लो क्या ही फास्ट है भाई, बहुत ही ज्यादा क्रेजी फास्ट है। इवन जो फेस अनलॉक है वो भी बहुत ज्यादा फास्ट है, तो वो दोनों चीज काफी अच्छे से काम करती है। अच्छा, मैंने सिम कार्ड डाला इसके अंदर, कॉल वगैरह करके देखा, ईयरपीस का साउंड अच्छा है, नेटवर्क का पिकअप भी अच्छा है। इसमें वाईफाई सेवन आ गया है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री आ गया है, पिकअप वगैरह अच्छा है और कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह सब कुछ बिल्ट इन आती है, कॉल वगैरह मस्त हो जाता है भाई, शिकायत नहीं का। डुअल फिजिकल सिम कार्ड का सपोर्ट है, ये चीज भी बहुत बढ़िया लगती है भाई मेरे को। V L T, V O F I सारी चीजें आपको मिल जाती है, तो उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है भाई। और जो नीचे का पोर्ट है ये भी थ्री पॉइंट टू वाला है, तो काफी फास्ट पोर्ट है, तो यहाँ पर भी बढ़िया है। और ये डेस्क को भी सपोर्ट करता है, आप यूएसबी लगा के अपने फोन को एक कंप्यूटर की तरह यूज कर सकते हो, तो ये भी एक बहुत बढ़िया चीज है। बाकी बढ़ू बैटरी की तरफ तो पांच हजार एम एच बैटरी है एंड फोर्टी फाइव वॉट की ही चार्जिंग यहाँ पर मिलती है, तो यहाँ पर आई थिंक थोड़ा सा अपग्रेड किया जा सकता था। और वायरलेस चार्जिंग भी सेम पंद्रह वॉट की है, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग साढ़े चार वॉट की है, तो वो सारी चीजें तो सेम है। बट जो बैटरी लाइफ है, बिकॉज इन लोग एआई बहुत सारा चीज कर रहे हैं, तो बोल रहे हैं ऐसा कि पंद्रह percent battery life compare to S twenty three ultra बढ़ जाएगी, तो वो तो मैं फुल रिव्यू में आपको बता पाऊंगा। अभी मेरे हिसाब से ऐसा कुछ मैंने फर्क नहीं देखा बैटरी लाइफ में। बाकी परफॉर्मेंस की बात करूं तो Snapdragon eight generation three for Galaxy आता है भाई, क्रेजी चिपसेट है, कोई उसमें डाउट नहीं है। बट यार I don't like this move from Samsung यार। इन लोग ने जो इन लोग का छोटा भाई है जो एस ट्वेंटी फोर है और एस ट्वेंटी फोर प्लस है, इसके अंदर एक्सिनोस डाल दिया भाई। क्या सोच के एक्सिनोस डाला मेरे को नहीं समझ में आ रहा भाई। अच्छा खासा चल रहा था एस ट्वेंटी थ्री को कितना लोगों ने रिकमेंड किया कि अगर आपको कॉम्पैक्ट फोन चाहिए तो एस ट्वेंटी थ्री ले लो। आप भाई उसमें एक्सिनोस डाल दिया, आप कौन ही खरीदेगा वो। जो ये स्नैपड्रैगन वाला वेरिएंट है जो अल्ट्रा है, इसके अंदर स्नैपड्रैगन आता है, बहुत क्रेजी है भाई। एन टू टू रन किया, उन्नीस लाख बत्तीस हजार का स्कोर आया, काफी बढ़िया स्कोर आया है। उसके बाद जो गीक बेंच है उसके भी स्कोर काफी मस्त निकल के आया है। पंद्रह मिनट तक सीपी थ्रॉटलिंग टेस्ट किया, एटी टू परसेंट की थ्रॉटलिंग है, जो परफॉर्मेंस है काफी मस्त है, कोई दिक्कत है नहीं। उसके बाद में यूएफएस फोर पॉइंट जीरो जो स्टोरेज है भाई, उसका स्पीड टेस्ट क्या इतना क्रेजी है भाई। जो सिक्वेंशियल रीड स्पीड है टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज, ऑलमोस्ट तीन जीबीपीएस है बेसिकली। और जो राइट स्पीड है वो वन पॉइंट टू जीबीपीएस है भाई, बहुत ही ज्यादा फास्ट, बहुत ही क्रेजी है। उसके बाद मैंने वाइल्ड लाइफ स्ट्रेस टेस्ट किया भाई, ये जो गेमिंग परफॉर्मेंस है उसकी स्टेबिलिटी बताता है। यहाँ पर सिक्सटी सेवन परसेंट की स्टेबिलिटी है, बहुत ही बढ़िया है। तो यहाँ पर भी मेरे को ज्यादा शिकायत है नहीं, तो गेमिंग वगैरह भी इसकी बढ़िया हो जाएगी। बाकी गेमिंग की बात करूँ तो
तो गाइज यहाँ पे हमको स्मूथ पे एक्सट्रीम की सेटिंग मिल रही है, एच डी आर पे भी एक्सट्रीम ही मिल रहा है। यहाँ पे हमको स्मूथ पे 90 एफ पी एस का ऑप्शन मिलना चाहिए था, जो अभी फिलहाल अवेलेबल नहीं है, होपफुली कुछ टाइम में शायद ये आ जाएगा। बाकी गाइज यहाँ पे ऊपर के साइड में आपको एफ पी एस भी दिखते रहेगा। यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शन भी देखने को मिलता है। पर्फ जी करके है, उसके हेल्प से बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो।
एक दूसरा हो गया।
तो अभी देखो टेम्परेचर यहाँ पर 37 डिग्री सेल्सियस दिखा रहा है एंड फोन का temperature is like 34 degree Celsius. तो कहीं से मेरे को ओवर हीटिंग का साइन नहीं मिला एंड 60 एफपीएस की आराम से गेमिंग करा दिया भाई, यहाँ पर ज्यादा दिक्कत नहीं है भाई। Snapdragon 8 Gen 3 भाई बाप चिपसेट है, अच्छा खासा यहाँ पर गेमिंग कर सकते हो आप लोग, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है।
तो भाई बीजीएमआई जैसे गेम तो आराम से इसके अंदर चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। लेकिन अगर आप जेंशिन इंपैक्ट जैसे गेम खेलोगे तो वहां पर भी आपको ज्यादा दिक्कत आने वाली है नहीं। बट अगर आप बहुत ही ज्यादा हाई एंड गेमर हो तो आपको इससे कम प्राइस में भी गेमिंग के डिवाइसेस अच्छे अच्छे मिल जाते हैं। अगर सिर्फ और सिर्फ आपका गेमिंग करना मकसद है तो आपको वो फोन्स की तरफ जाना चाहिए। यहाँ पर एक ओवरऑल होलिस्टिक एक्सपीरियंस आपको मिलेगा भाई। बाकी सॉफ्टवेयर की बात करूँ तो ये मेरा सबसे फेवरेट चीज है सैमसंग के फोन्स का भाई, इसका वन यूआई। इसके अंदर वन यूआई 6.1 आ रहा है ऑलरेडी एंड भाई ये अमेजिंग है, बहुत ही ज्यादा स्मूथ यूआई है, बहुत ही क्रेजी है, फ्लूइड है, रिस्पॉन्सिव है। कितना भी मैं तारीफ करूं कम है भाई। वन यूआई से अच्छा यूआई कोई भी नहीं है, ये चीज समझ लो। देखो बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई इतना तारीफ कर रहा पक्का पेड है, भाई खुद के पैसे से खरीदा हुआ फोन है। एक बार आप इसके फ्लूइडिटी की आदत पड़ जाती है ना तो आप दूसरे फोन की तरफ नहीं जाते। अभी एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे अभी आप कोई दूसरे फोन लोगे ना, अभी एग्जाम्पल के लिए समझो मैं ये वीडियो चला रहा हूँ, ये चालू किया, वीडियो चल रहा है और यूट्यूब प्रीमियम है अगर आपका पीआईपी में जाता था वो कितना स्मूथली जाता है। दूसरे फोन में बंद होता है फिर जाता है, बहुत मगजमारी होती है भाई। यहाँ पर आईफोन के बाद मैंने सिर्फ यही सैमसंग के फोन में ऐसा देखा जो मेरे S23 ultra में भी था भाई। तो ये सब चीजें जो फ्लूइडिटी छोटी छोटी चीजें, जैसे इसका जो सॉफ्टवेयर है इसके अंदर दुनिया भर के फीचर्स आते हैं। सैमसंग का पे आता है भाई, चुम्मा चीज है भाई, एकदम अमेजिंग है। उसके साथ में जो और छोटी छोटी चीजें, जो स्मूथनेस है, जो फिटनेस है सॉफ्टवेयर की, एकदम अमेजिंग है भाई। उस चीज की वजह से मेरे को सैमसंग के सॉफ्टवेयर बहुत ज्यादा पसंद आया भाई। प्लस इस बार इन लोग ने प्रॉमिस किया है कि सात साल का सॉफ्टवेयर अपडेट देंगे भाई, मतलब इंडस्ट्री का दी बेस्ट हो गया अभी ये। आईफोन भी छह से सात साल का सॉफ्टवेयर अपडेट देता था, इसके लिए आईफोन आईफोन था। अभी इन लोग ने भी प्रॉमिस कर दिया कि सात साल का सॉफ्टवेयर अपडेट देंगे। Samsung S23 ultra में पांच साल का सॉफ्टवेयर अपडेट प्रॉमिस किया था। अच्छा वन यूआई की चीजें बता रहा हूँ तो उसके अंदर एआई भर भर के दिया, मतलब इतना ज्यादा एआई की बातें करी गई है, इतनी ज्यादा एआई की बातें करी गई है कि हद नहीं है। पूरे जो मैंने इवेंट देखा उसमें आधा टाइम तो खाली एआई की बातें की गई और उसके अंदर बहुत सारे एआई के फीचर्स आते हैं, मतलब इतने सारे आते हैं ना कि मैं उसके ऊपर अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना सकता हूँ। एंड अगर आपको चाहिए तो मेरे को बताना, बट मैं छोटे मोटे छोटी छोटी चीजें ना मैं आपको यहीं पे बता दूं। जैसे एक फीचर है सर्कल टू सर्च करके, जैसे एग्जाम्पल के लिए समझो मेरे पास ये एक फोटो है, ये मेरा माउस है, ठीक है, तो मैंने होम बटन को दबा के रखा, देखो अब ये सर्कल टू सर्च वाला ऑप्शन आ गया, मैंने ये घुमाया तो ये माउस इधर पे दिख रहा है और इसने बता दिया कि भाई ये लॉजिटेक का MX Master 2S है, स्पेसिफिकली 2S बताया, 3 भी नहीं बताया, 4 भी नहीं बताया, कितना बढ़िया काम कर रहा है सोचो। तो मतलब अगर आप कोई फोटो देख रहे हो, कोई वीडियो देख रहे हो, उसके ऊपर आपको कोई चीज दिख गई तो आप उसको देखो। अभी जैसे ये मेरा नेक बैंड है, मैं सर्च करता हूँ, देखता हूँ क्या आता है भाई, आता है कि नहीं आता है। भाई ये देखो रियलमी बड्स वायरलेस 3, भाई साहब क्रेजी, मतलब बहुत ही तगड़ा काम करता है। तो ये छोटी छोटी चीजें ना बहुत जबरदस्त है। और एक लाइव कॉल ट्रांसलेट करके फीचर है, तो आपको अगर कॉल आता है तो लाइव वो ट्रांसलेट होता है, वो सारे फीचर्स ना मैं इसके डेडिकेटेड वीडियो में बताऊंगा ना तो बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा। दो चार चीजें मैं आपको यहीं बता देता हूँ। जैसे एक इंस्टेंट स्लोमो करके एक फीचर है जो मुझे काफी बढ़िया लगता है। जैसे मैं चल रहा हूँ, देखो टैप एंड होल्ड किया वीडियो इंस्टेंटली स्लोमो में चलने लगी। अरे देखो ये वीडियो इंस्टेंटली स्लोमो में चलने की, और ये एआई के मदद से उसके बैकग्राउंड में जो मतलब एक्स्ट्रा फ्रेम्स ऐड कर रहा है, तो इसकी वजह से जो वीडियो है वो स्लोमो में आ जाती है। देखो बहुत ही जबरदस्त है। चैट असिस्ट का फीचर आता है, तो आप चैट वगैरह को डायरेक्टली लाइव ट्रांसलेट कर सकते हो। Now let's move to the cameras guys. जो मेन कैमरा है वो 200 मेगापिक्सल का ही है इस बार भी, उसमें चेंजेस नहीं है। अल्ट्रा वाइड भी 12 मेगापिक्सल है, उसमें भी चेंजेस नहीं है। थ्री एक्स वाला जो 10 मेगापिक्सल का कैमरा है उसमें भी चेंजेस नहीं है। थ्री एक्स वाला जबरदस्त है, ठीक है। लेकिन जो टेन एक्स वाला कैमरा था उसको चेंज कर दिया भाई, उसको रिमूव कर दिया। यहाँ पर फाइव एक्स वाला कैमरा इन लोगों ने डाला है, टेन एक्स को कट करके फाइव एक्स का कैमरा डाल दिया। आप सोचोगे यार ये फाइव एक्स है तो इन लोग ने डाउनग्रेड कर दिया, लेकिन नहीं, पहले वो 10 मेगापिक्सल था, इस बार उसको 50 मेगापिक्सल का कर दिया है। तो क्वालिटी बढ़ गई है, तो उसको बेसिकली क्रॉप इन करके उससे ज्यादा बेटर और एआई वगैरह का मसाला छिड़क के वो जो टेन एक्स वाला कैमरा था उससे ज्यादा बेटर ये फाइव एक्स वाला कैमरा परफॉर्म करेगा इवन आफ्टर जूमिंग इन। अभी फ्रंट में आपको 12 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिल जाता है। देखो पहले मैंने जब फोटोज लेना स्टार्ट करे, भाई सैमसंग का फोन है तो इसमें कोई डाउट नहीं है मेरे को, बहुत ही बाप फोटो देख रहे हो, ये फोटो देखो, ये मेन कैमरा भाई साहब, और कितना ज्यादा शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड है, बैकग्राउंड ब्लर तो देखो क्या क्रेजी निकल के आया भाई, देख रहे हो कलर्स वगैरह, सेचुरेशन देखो कितना बढ़िया निकल के आया, रियल लाइफ एकदम भाई एक नंबर है। अब देखो ये नॉर्मल, फिर ये थ्री एक्स है, ये फाइव एक्स है, अब यहाँ पर ये आई थिंक थर्टी एक्स है एंड ये है हंड्रेड एक्स। तो इवन हंड्रेड एक्स पे भी फोटो ले सकते हो आप लोग। ये कुछ अल्ट्रा वाइड की फोटोज है। आई थिंक अल्ट्रा वाइड भी काफी बढ़िया परफॉर्म, भाई एक नंबर परफॉर्म किया भाई। डायनामिक रेंज भी अच्छी है, फोटो की क्वालिटी भी बढ़िया है अल्ट्रा वाइड की। इवन जो सेल्फी शूटर है, wow not bad at all भाई, देख रहे हो क्या क्वालिटी है सेल्फी शूटर की, अमेजिंग है। बट देखो लो लाइट का सिनारियो था तो यहाँ पर हल्का फुल्का हिल गया है, नॉइज वगैरह भी आ गई है, लेकिन जब अच्छे से स्टेबल करके फोटो लिया तो बहुत बढ़िया आई है। पोर्ट्रेट मोड भाई, पोर्ट्रेट कटआउट सैमसंग का बहुत ही बाप होता है भाई, देख रहे हो क्या क्रेजी कटआउट किया पोर्ट्रेट का भाई साहब। देखो अब ये रियर फेसिंग कैमरा है, ये देखो फाइव एक्स में रियर फेसिंग कैमरा। अब ये लो लाइट का टाइम है, उसके हिसाब से भी नॉट बैड भाई। ये थ्री एक्स, ये फाइव एक्स है, देखो फाइव एक्स का पोर्ट्रेट फोटो एकदम डीएसएलआर बना दिया भाई। बाकी ना मैंने इसका जो हंड्रेड एक्स वाला है वो मैंने यहाँ पर कंपेयर किया था, चेक कर रहा था कि भाई हंड्रेड एक्स की फोटो कैसी आती है, ठीक है। तो मैंने ये हंड्रेड एक्स पे दोनों फोन में लिया है, साइड बाय साइड आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर। मेरे को तो भाई जो एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा है उसका हंड्रेड एक्स ज्यादा बेटर लग रहा था। पोर्ट्रेट फोटोज की बात करूँ तो देखो ये पोर्ट्रेट फोटोज है, ये थ्री एक्स में है, तो डेफिनेटली भाई पोर्ट्रेट फोटो में मेरे को ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा इंप्रूवमेंट तो लग रहा है पोर्ट्रेट फोटोज में। तो एक काम करेंगे ना गाइस, अपन इन दोनों का डिटेल्ड कैमरा टेस्ट करते हैं एंड फिर मैं आपको बताता हूँ भाई कौन सा कैमरा ज्यादा बेटर है। थोड़ा सा आईफोन से भी मैंने कंपेयर किया है, तो भी मैं अगर आपको यहाँ पर दिखाऊं तो दोनों के अंदर फाइव एक्स वाला सेंसर है ना, ये देखो ये फाइव एक्स वाला पोर्ट्रेट फोटो है, बहुत ही बाप है भाई। सैमसंग की फोटो देखो भाई मच बेटर है, जब जूम करो तो लुक एट दिस फोटो भाई। यहाँ पर तो आंख बंद हो गई थी भाई की। बट फोटो की क्वालिटी की जहां बात आती है तो डेफिनेटली भाई सैमसंग की portrait photography is better. But ये हम पूरा अच्छे से डिटेल कंपैरिजन में समझेंगे। अभी ऐसा तो First Impression मेरे को कैमरा ना इसके बहुत ही अमेजिंग लग रहे हैं।
देखो अभी ये जो है ये एट के वीडियो है भाई, ये ये S24 ultra में एट के की वीडियो रिकॉर्ड हो जाती है कुछ इस तरह की भाई। This is my personal favourite four K thirty F P S focusing, यहाँ पे काफ़ी बढ़िया फर्स्ट क्लास फोकसिंग है भाई। कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है फोर के थर्टी एफ पी एस में S24 ultra से। ये देखो ये अल्ट्रा वाइड में डायरेक्टली स्विच कर दिया कैमरे ने, कुछ इस तरह की अल्ट्रा वाइड से रिकॉर्ड हो रही है भाई वीडियो।
एंड नॉट बैड एक्चुअली, काफ़ी बढ़िया। मैं थोड़ा दूर जाता हूँ एंड जूम करता हूँ। देखो ये अभी ये जो थ्री एक्स वाला सेंसर है उस पर शिफ्ट हो गया ये। नाउ ये हो गया फाइव एक्स पे शिफ्ट। तो फाइव एक्स वाले कैमरे से कुछ इस तरह की वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो आप लोग। कुछ ऐसा वीडियो बन जाती है फाइव एक्स वाले कैमरे से। इसको टेन एक्स तक भी जूम कर सकते हो आप अगर आपको चाहिए तो। और भी जूम करना है तो आप ट्वेंटी एक्स तक जूम करें।
बाकी फ्रंट फेसिंग कैमरे से कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है भाई। फ्रंट फेसिंग कैमरा ठीक है, फोर के थर्टी एफ पी एस है, कुछ इस तरह का है। हल्का सा मेरे को नॉइज़ दिख रहा है स्क्रीन के ऊपर। आप लोग बताओ मेरे को आपको कैसा लग रहा है वीडियो।
ये छोटा सा आईफोन के साथ में वीडियो कंपैरिजन किया था, ये भी देखो आपको समझ में आएगा।
ये जो वीडियो है ये आईफोन एंड अल्ट्रा के फोर के थर्टी एफ पी एस में रिकॉर्ड हो रहा है। एंड यहाँ पर इस तरह की कुछ वीडियो बन जाती है भाई फोर के थर्टी एफ पी एस में शाम के टाइम पे। बाकी यहाँ से हम डायरेक्टली अल्ट्रा वाइड पर स्विच कर सकते हैं। ये देखो ये दोनों फ़ोन के अल्ट्रा वाइड से है, स्टेबलाइजेशन अल्ट्रा वाइड के देख लो कुछ इस तरह की है। एंड यहाँ पर हम टू एक्स में जा सकते हैं, यहाँ पर थ्री एक्स का ऑप्शन है। टू एक्स से थ्री एक्स में अगर जाएंगे तो डिजिटल जूम है। तो ये देखो आप दोनों में थ्री एक्स वाला ऑप्शन है, लेकिन सैमसंग में डिजिटल नहीं है, सैमसंग में नॉर्मल मेन कैमरा है एंड आईफोन में डिजिटल जूम है बेसिकली जो थ्री एक्स है। तो गाइस देखो ये दोनों भी फ़ोन में फाइव एक्स वाला कैमरा है। कुछ इस तरह के वीडियो रिकॉर्ड कर लेता है फाइव एक्स वाला कैमरा। अगर मैं फाइव एक्स में चलने का ट्राई करूँ तो कुछ इस तरह की स्टेबिलिटी है फाइव एक्स में, बहुत ज़्यादा ही क्रॉप है यहाँ पर। सो या एंड, uh, ये टेन एक्स है, इसमें आप फिफ्टीन एक्स तक जा सकते हो। अल्ट्रा में ट्वेंटी एक्स तक जा सकते हो। अगर दोनों को मैं फिफ्टीन पर रखता हूँ तो देखो दोनों लगभग लगभग फिफ्टीन एक्स पे हैं।
ये जो वीडियो है ये फ्रंट फेसिंग कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं, आईफोन एंड अल्ट्रा के फ्रंट फेसिंग कैमरे से बेसिकली। तो कुछ इस तरह की वीडियो फ्रंट फेसिंग कैमरे से रिकॉर्ड हो जाती है फोर के थर्टी एफ पी एस में iPhone fifteen pro max
versus this Samsung Galaxy S twenty four ultra. So आवाज़ भी से रिकॉर्ड हुई है और शाम का टाइम है तो आपको एक आइडिया लगेगा कि अगर आप शाम के टाइम पे वीडियो रिकॉर्ड करते हो स्पेशली फ्रंट फेसिंग कैमरे से, ये दोनों फ्लैगशिप फोन से तो कुछ इस तरह की वीडियो बन जाती है भाई।
सो भाई जैसे आपने देखा ओवरऑल अगर बात की जाए मेरे हिसाब से भाई डेफिनेटली एक डेढ़ लाख रुपए आप खर्चा करो तो आपके एक्सपेक्टेशंस भी बहुत तगड़ी होंगी। लेकिन जितना मैंने यूज करा है आई डोंट थिंक सो कि भाई अगर आपके पास ऑलरेडी s23 ultra है तो आपको ये फोन लेना चाहिए, एंड उनके लिए ये फोन बना भी नहीं है। अगर आपके पास ऑलरेडी s21 ultra है या फिर s22 ultra है या फिर उससे पहले का फोन है या फिर आप कोई दूसरा फोन चला रहे हो, आपको एक अल्ट्रा प्रीमियम फ्लैगशिप फोन लेना है, then definitely this phone is for you guys. बाकी और भी बहुत सारी टेस्टिंग इस फोन की आने वाली है। मिलते हैं और भी अमेजिंग वीडियो के साथ में guys. See you soon, bye.